गाउं में रहने वाला एक नौजवान लड़का पुरानी बुरी यादों को ना भोल पाने और एक ही चीज के बारे में बार बार सोचने की आदत से परिसान था। अगर उसे कोई कुछ कह देता या फिर उसके साथ कुछ थोड़ा सा भी गलत हो जाता तो वो बस उसी एक घटना के बारे में पूरे दिन सोचता रहता। वही बात उसके दिमाग में हर समय घूमती रहती। फिर वो या तो अपने साथ हुई किसी बुरी घटना के लिए अपनी किसमत और भगमान को कोशता रहता या फिर अपने मन में उस इनसान से बदला लेने के खयाली पुलाओ बनाता रहता जिसने उसे कुछ कह दिया था य उसकी ऐसी हालत को देखकर उसके एक मित्र ने उसे सलाह दी कि यहाँ पास के ही एक बौधमत में एक जिन माश्टर रहते हैं तुम उनके पास जाओ वो तुम्हारी इस मानसिक समस्या का कोई न कोई समधान आवश्य बता देंगे। वहनो जवान लड़का जिन माश्टर के उठकर मठ के अंदर चले जाते हैं। जिन माश्टर का बिना कुछ उत्तर दिये यूँ उठकर चले जाना लड़के को कुछ अजीब सा लगता है लेकिन वो फिर भी वहीं बैठा रहता है। थोड़ी देर बाद वह देखता है कि जिन माश्टर मिट्टी की गलास में पानी कितना होगा। लड़के ने कहा मैं एकदम सटिक तो नहीं बता सकता लेकिन इस गलास का बजन बहुत ही कम है। अब जिन माश्टर ने गंभीर होकर कहा मेरा प्रशन ये है कि अगर मैं इस गलास को थोड़ी देर तक ऐसे ही पकड़ कर खड़ा रहूं तो क्या होगा। लड जिन माश्टर ने फिर प्रशन किया अगर मैं इस गलास को थीक इसी तरह पूरे दिन पकड़ कर रखूं तब क्या होगा। आपके हाथ में बहुत भेंकर दर्द होना सुरू हो जाएगा। आपका हाथ सुन भी हो सकता है। आपके मास्पेशियों में भारी तनाव आ सकता ह और यहाँ तक की आपके हाथ को लकब भी मार सकता है। दर्के ने गंभीर सब्दों में कहा। जिन माश्टर ने कहा। बहुत बढ़िया। लेकिन क्या इस दोरान गलास का बजन बदला। दर्के ने कहा। नहीं बजन तो नहीं बढ़ा। तब भला हाथ में दर्द और मास प्रस्पेसियों में तनाव क्यों आया जिन मास्टर ने पूछा बहुत समय तक पकड़े रहने के कारण लड़के ने जवाब दिया जिन मास्टर ने फिर प्रशनी किया अब इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए मैं क्या करूं गलास को नीचे रख दीजिए लड़के ने जिन मास्टर ने लड़के की तरफ इसारा करते हुए कहा अपने जीवन की पिछली गलतियों और घटनाओं के बारे में सोचना जरूरी है लेकिन उससे भी ज़्यादा जरूरी है उनसे सीख कर आगे बढ़ना अगर तुम एक ही बात को पकड़ कर बैठे रहते हो तो ठीक उस गलास के तरह ये भी तुम्हारे जीवन में दर्द बैदा कर देगा अगर तुम आज अपने अतीत को लेकर बैठे रहते हो तो ये आज भी तुम्हारे हांस से निकल जाएगा और फिर तुम भविश्य में इसके लिए पश्चाताप करोगे तुम अपने अतीत के लिए जैसा इंसान बनना चाहते हो या फिर जिन गलतियों के लिए पश्चाताप कर रहे हो तो तुम आज से ही वैसा इंसान बनने का प्रयास करो और कोसिस करो कि आज तुम वैसे गलतिया ना करो जिसके लिए तुम्हे भविश्य में पश्ताना पड़े इसलिए चिंता करना बं आउट इस्टोफ बरिंग एंड इस्टार्ट लीभिंग यानि चिंता छोड़ो सुक से जीओ आप तक 10 मिलियन से ज़्यादा लोग इस किताब को पढ़ चुके हैं और अगर आपके पास इसे पढ़ने का टाइम नहीं है तो आप हिंदी में इस पूरी किताब को सुन भी सकते हैं कुकोफम एप पर इस किताब में चिंता करने की आदत से छुटकारा पाने के कई सारे तरीके बताए गए हैं मैंने भी इस किताब को दो बार सुना है और अगर आप